दोस्तों, अगर आप upsc ki tyyari कर रहे हैं, अगर आप संघ लोक सेवा जैसी भारत की विख्यात और कठिन परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, तो आज आपके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखिए, सबसे पहला ये जो डाउट रहता है कि सर हम यूपीएससी के लिए जो है सबसे जो बेस्ट स्टडी प्लान क्या है, वही आज मैं इस वीडियो में टॉपिक करूंगा कि आपको स्टार्टिंग किससे करना है। देखिए, जब भी आप यूपीएससी के लिए पढ़ो तो आपको पहले सुबह उठना है सिक्स ए एम उठना ही होगा क्योंकि आपको वन ईयर में यूपीएससी क्रैक करना है, ठीक है। सिक्स ए एम आपको उठना होगा, पंद्रह मिनट का आपको रेस्ट लेना है, ठीक है, पंद्रह मिनट का आपको रेस्ट लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, मैप को पहले पढ़ना है, यानी कि पहले क्या पढ़ना है, मैप पढ़ना है। यानी कि देखिए इस टाइप का जो है मैप रखा हुआ है टेबल में, या आप कहीं से भी एटलस भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। मैप को पढ़ना है कितना, आपको 45 मिनट मैप को पढ़ना है, ठीक है, विथ एकदम पूरा डार्कनेस कर करके, उसमें आपका ज्योग्राफी भी इंक्लूड होगा, ठीक है। देखो ज्योग्राफी को ज्यादा हार्ड वे में मत पढ़ो, आसानी से पढ़ो, और उसको ज्योग्राफी का रटने वाला चीज नहीं है, याद करने वाला चीज। पैंतालीस मिनट ही पढ़ो मगर डेली पढ़ो। उसके जो सबसे बाद इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपको आना है हिस्ट्री में आना है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है यूपीएससी के लिए, क्योंकि प्री में और मेंस में तो इससे क्वेश्चन रहते हैं, ये प्री में वेटेज ज्यादा रहता है इसका, ठीक है। उसके बाद आपको हिस्ट्री पढ़ना है, कम से कम आपको 1.5 आवर हिस्ट्री पढ़ना है, ठीक है, क्योंकि देखो कठिन सब्जेक्ट होता है हिस्ट्री, इसको पहले कंप्लीट कर लेंगे तो कहीं ना कहीं आपको अगला वाला सब्जेक्ट अच्छा लगेगा, ठीक है। और स्टार्टिंग तो आपको ज्योग्राफी से ही करना है, वो आपको ध्यान में रखना, ठीक है। हिस्ट्री को 1.5 आवर पढ़ेंगे और पढ़ने के साथ तुरंत इसका दो पेज जो है क्या करेंगे, नोट्स बना लेंगे, राइट। उसके बाद आपको जो आना है सबसे इंपॉर्टेंट भी होता है और कहीं ना कहीं वो जो है फेवरेट सब्जेक्ट है, ठीक है, यूपीएससी में जो माना जाता है वो पॉलिटी हो गया, ठीक है। क्योंकि देखो पॉलिटी एक ऐसा सब्जेक्ट है कि पॉलिटी को पढ़े बिना आप ना ही इंटरव्यू निकाल सकते हैं और ना ही आप मेंस निकाल सकते हैं, ठीक है। तो पॉलिटी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। पॉलिटी में सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको पहले जो है जो है वर्ल्ड पॉलिटिकल पढ़ना है, यानी कि विश्व राजनीति, वैश्विक राजनीति को पढ़ना है। उसके बाद आपको जो सबसे है आप आपको है भारतीय जो है राज्य व्यवस्था या राजनीति को पढ़ना है। इसके लिए आप क्या करोगे, सबसे पहले आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ प्लस है आपका टेंथ का जो है एनसीईआरटी से पढ़ोगे और एडवांस बुक आप एम लक्ष्मीकांत को पढ़ोगे, यानी ये तीन चीज आपको करना ही है यूपीएससी में, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपका यूपीएससी में मतलब कि सिलेक्शन होने का चांस अच्छा हो जाता है और आप एक अच्छा रैंक ले आते हो। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो एक लाइक करना, अपने फ्रेंड्स में शेयर करना। गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।